Whenever your heart is broken, don't ever
Hello guys, welcome back to the series of metric space. हमने ऑलरेडी metric space के ऊपर एक लेक्चर कंप्लीट कर लिया है, जिसमें मैंने आपको Definition, एग्जांपल और उसका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर किया है। अगर आप उस लेक्चर को नहीं देखें तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, साथ ही आपको आई टैब में लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। और आज के इस क्लास में हम कवर करने वाले हैं Metric Space के आगे का टॉपिक, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, Pseudo Metric Space और Quasi Metric Space. इन दोनों टॉपिक को कवर करने वाले हैं और ये दोनों टॉपिक ही नेमिंग टॉपिक है, that means ये इंपॉर्टेंट है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम Pseudo Metric Space समझेंगे और कंपेयर करेंगे किससे, Metric Space से। ठीक है, सबसे पहले हेडिंग डालते हैं Pseudo Metric Space. इसका Definition क्या कहता है, अभी जितने भी हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स देख रहे हैं वो अपना बुक खोल के सामने बैठे हैं, ताकि बुक से Definition लिखना है आपको, बाकी कॉन्सेप्ट और जो क्वेश्चन के एग्जाम्पल के थ्रू मैं समझाऊंगा आपको, वो आपको अच्छे से समझना है। ठीक है, इसका यहाँ Definition क्या कहता है, let X be a non empty set, then we defined a mapping D such that x cross x tends to R is called pseudo metric space. ये Definition आपको याद होना चाहिए, क्योंकि एग्जामिनेशन में अगर पूछता है what is pseudo metric space, then you have to explain. ठीक है, Definition के थ्रू आपको एक्सप्लेन करना है Pseudo Metric Space. उसके बाद कंडीशन क्या होता है, when, if या when D satisfies the following properties. इसमें भी सेम Metric Space की तरह प्रॉपर्टी होता है, तीन कंडीशन है, अगर वो सेटिस्फाई कर लेता है that means ये Pseudo Metric Space है। और किन किन बातों को ध्यान रखना है ये भी आपको बताऊंगा Pseudo Metric Space में, क्योंकि बहुत सारे थ्योरम में आपको बहुत सारी चीज़ ध्यान रखना पड़ता है। ठीक है, सबसे पहले इसमें कंडीशन देखते हैं। पहला कंडीशन, ऑलमोस्ट सभी कंडीशन सेम है, लेकिन थोड़ा सा उल्टा सीधा होता है इसमें। फॉर एग्जांपल आपने Metric Space में पढ़ा होगा, सबसे पहले हम थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं Metric Space के बारे में।
I hope आप सभी ने फर्स्ट लेक्चर देखा होगा। Metric space में पहला कंडीशन क्या होता है, इसमें भी तीन कंडीशन होते हैं, M1, M2, M3 इसको बोलते हैं हम। तीनों कंडीशन को सेटिस्फाई करना होता है। हमने देखा भी एग्जाम्पल के थ्रू। M1 क्या कहता है कि dx, y is equal to 0 है, मतलब if and only if x is equal to y। ये पहला कंडीशन है for all x y belongs to capital X। M2 condition क्या कहता है इसमें, M2 condition कहता है dx, y is equal to d y comma x, यहाँ भी same for all x comma y belongs to capital X। And third condition M3 condition क्या होता है इसमें, dx comma y is always less than equal to d x z फिर प्लस में d z y। ये तीन कंडीशन को आपको यहाँ कंपेयर करना है। तो इसमें पहला कंडीशन सूडो में, जिसको आप M1 में बोल सकते हो, पहला कंडीशन क्या होगा इसमें, x is equal to y then dx comma y is equal to 0, मतलब यहाँ से उल्टा हो गया। वहाँ पे क्या है, d x comma y is equal to 0, उसके बाद होता है x is equal to y, लेकिन यहाँ क्या हो गया, x is equal to y पहले हो गया, उसके बाद क्या हो गया, d x comma y is equal to 0, मतलब ये होने पे ये होगा। सेकेंड कंडीशन क्या कहता है इसका कि d x comma y is equal to d y comma x, ये तो सेम है। एंड थर्ड कंडीशन क्या होगा यहाँ पे, सेम होगा, d x comma y less than equal to d x comma z plus में d z comma y, और ये तीनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर लेगा, then it is called pseudo metric space on x। और यहाँ पे here x comma d, इसको हम क्या बोलते हैं, Metric Space, तो यहाँ हो जाएगा ये Pseudo Metric Space. तो ये तीन कंडीशन आपको फॉलो करना है, ये तीन कंडीशन आपको सेटिस्फाई करना है, तब ये कहलाएगा Pseudo Metric Space. अब कुछ बातों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा यहाँ पे। पहला कंडीशन ये कहता है, यहाँ पे नोट में डालना है आपको, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको मालूम होना चाहिए। पहला कंडीशन ये कहता है हमारा, every metric space is pseudo metric space but every pseudo metric space is not necessarily metric space. ये लाइन समझ आया आपको? हर metric space pseudo metric space हो सकता है, लेकिन हर pseudo metric space metric space नहीं हो सकता। ये आपको ध्यान रखना है। हर metric space pseudo metric space हो सकता है, but every pseudo metric space is not necessarily metric space. ये आपको समझ आ गया, पहला कंडीशन ही ध्यान रखना है आपको। And second condition, for a pseudo metric space, we know that क्या जानते हैं हम, x is equal to y implies d x comma y is equal to 0। X is equal to y 0 होने पे d x comma y भी 0 हो जाता है, बट not conversely. इसका मतलब क्या होता है कि x is equal to y होने पे d x comma y is equal to भी 0 हो गया, बट इसका उल्टा नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे Metric Space में होता है d x comma y is equal to 0 है, तो यहाँ हम कहते हैं कि x is equal to y भी होगा, ये इसमें नहीं होता। ये आपको ध्यान रखना है। Pseudo Metric Space का ये इंपॉर्टेंट कंडीशन है, ये आपको अच्छे से नोट डाउन कर लेना है। इसके बाद हम Pseudo Metric Space का एग्जाम्पल देखने वाले हैं, जिससे आपको समझ आ जाएगा कि Pseudo Metric Space का एग्जाम्पल किस तरीके से आता है, आपको किस तरीके से सॉल्व करना है। अब चलिए हम बात करते हैं Pseudo Metric Space के एग्जाम्पल के ऊपर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला example, a function d such that r cross r tends to r defined by, क्या हो जाएगा, defined by dx comma y is equal to mod x square minus y square. Then show that it is a pseudo metric space but not a metric space. ठीक है, इसका सॉल्यूशन देखते हैं, बहुत ही ईजी है। इसमें करना क्या है हमें पहले ये समझना है, क्वेश्चन पढ़ना है आपको। क्वेश्चन में दिया गया dx comma y, यहाँ पे आपको लिखना है for all x comma y belongs to R। ठीक है, क्वेश्चन क्या दिया गया है, let a function d such that r cross r tends to r defined by d x comma y दिया गया है, आपके पास वैल्यू दे दिया गया है। Then हमें शो क्या करना है, फोकस है आपका यहाँ होना चाहिए। हमें शो करना है कि ये Pseudo Metric Space है, Pseudo Metric Space है बट Metric Space नहीं है, ये हमें शो करके दिखाना है। तो सबसे पहला पार्ट जो हमारा होगा गिवन लिखेंगे हम यहाँ पे। गिवन क्या होगा हमारे पास, d x comma y is equal to mod x square minus में वाई स्क्वायर।
for all x comma y belongs to R। ठीक है, उसके बाद पहला पार्ट यहाँ पे, first part we have to prove that D is a pseudo metric space। पहले हमको ये दिखाना है। इसके तीन कंडीशन आप सभी को मालूम होगा। पहला कंडीशन क्या कहता है, x is equal to y। तो यहाँ पे रखते हैं पहला condition x is equal to y। तो यहाँ पे क्या होगा इसके बाद d x comma y, question दिया गया हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस में y square for all x comma y belongs to R। यहाँ आपको लिख लेना है इफ़, यहाँ आपको लिखना है इफ़। अब इसके आगे देखते हैं, यहाँ से वैल्यू पुटअप कर दो आप, x comma y is equal to यहाँ हो जाएगा, x के प्लेस में y put कर देते हैं, y square minus y square, ये आ गया जीरो। तो यहाँ से पहला कंडीशन प्रूफ हो गया। सेकंड कंडीशन क्या कहता है इसका, d x comma y is equal to mod x square minus y square. अब क्या होगा, यहाँ माइनस कॉमन लेते हैं, माइनस कॉमन लेंगे तो क्या आएगा, ब्रैकेट के अंदर वाई स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर सामने आ गया। तो यहाँ पे d x comma y as it is. इसके बाद ध्यान आपको ये देना है, यहाँ से ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा वाई स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर। तो यहाँ से आप लिख सकते हो d x comma y is equal to, यहाँ एक्स कॉमा वाई था तो हमने x square minus y square लिखा, यहाँ y square minus x square मतलब क्या हो जाएगा डी वाई कॉमा एक्स। ये हमारा आ गया सेकंड कंडीशन हमने प्रूफ कर लिया। अब यहाँ से बात करते हैं थर्ड कंडीशन के ऊपर, d x comma y is equal to हमारे पास दिया गया है एक्स स्क्वायर माइनस में y square for all x comma y belongs to R, ये हमारे पास दिया गया है। अब यहाँ से क्या करेंगे हम, आपको कुछ नहीं दिमाग लगाना है यहाँ पे, x comma y is equal to x square minus y square plus z square minus z square, हमने प्लस जेड स्क्वायर किया माइनस जेड स्क्वायर किया for all x comma y comma z belongs to R, यहाँ जेड भी आ गया अब, ठीक है। अब इसके बाद डायरेक्ट करते हैं यहाँ से क्या हो जाएगा d x comma y is equal to, अब आपको एक प्रॉपर्टी मैंने पढ़ाया था अभी कल की क्लास में, पिछले क्लास में, अगर आप नहीं जानते हो यहाँ मैं लिख रहा हूँ फिर से आपको समझना है। प्रॉपर्टी ये कहता है x प्लस वाई है अगर मॉड में तो लेस देन इक्वल टू हो जाएगा किससे, मॉड एक्स प्लस में मॉड वाई। सपोज आप इसको पहले तोड़ दो इस तरीके से, x square minus z square plus में z square minus y square, इस फॉर्म में लिख लिए। इसके बाद आपको इसको एक टर्म मानना है, इसको एक टर्म मानना है, तो इसका प्रॉपर्टी का यूज़ करते हैं। तो यहाँ क्या आएगा, less than equal to sign आएगा, क्योंकि इसको मैं इस फॉर्म में तोड़ रहा हूँ, तो यहाँ से लेस देन इक्वल टू मॉड एक्स स्क्वायर माइनस में जेड स्क्वायर प्लस में मॉड जेड स्क्वायर माइनस में वाई स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आएगा डी एक्स कॉमा वाई। आपको मालूम है कि यहाँ बस एक्स वाई है तो एक्स वाई आया, यहाँ एक्स जेड है तो क्या आएगा less than equal to d x z plus में डी जेड वाई, और यहाँ पे आएगा डी एक्स कॉमा वाई। तो यहाँ से हमारा थर्ड कंडीशन भी क्या हो गया, प्रूफ हो गया। तो इससे ये प्रूफ होता है कि yes it is a pseudo metric space. अब हम प्रूफ करेंगे कि ये Metric Space नहीं होता, जो कि मैंने आपको नोट में लिखवाया था वही चीज़ हम यहाँ प्रूफ कर रहे हैं। ये अब हम प्रूफ करते हैं कि Metric Space नहीं है, उसके लिए आपको Metric Space का कंडीशन मालूम होगा, अगर नहीं मालूम है आपको तो लेक्चर 1 का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाके देख सकते हैं। अब सेकंड पार्ट में आते हैं not a metric space में। तो यहाँ में क्या प्रूफ करके दिखाना है, we have to show that it is not metric space, ये हमें शो करके दिखाना है। तो इसमें पहला कंडीशन क्या कहता है हमारा, M1 जिसको बोलते हैं, M1 condition ये कहता है कि d x comma y is equal to 0, let d x comma y is equal to 0। तो यहाँ पे वैल्यू पुटअप करते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास क्या है वैल्यू, एक्स स्क्वायर माइनस में वाई स्क्वायर मॉड में is equal to 0। तो यहाँ से तोड़ते हैं इसको, x minus Y और x plus y mod is equal to 0। तो यहाँ से आपको प्रॉपर्टी मालूम है, एक प्रॉपर्टी क्या कहता है हमारा कि अगर मॉड x है is equal to 0 if and only if x is equal to 0, x is equal to 0 जब होगा तभी मॉड x 0 होगा। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं इसको x minus y x plus y is equal to 0, it means that इसका वैल्यू क्या आएगा, x is equal to y और x is equal to minus y। तो यहाँ से हम कह सकते हैं x is equal to plus minus y। आपको मालूम है कि m1 का कंडीशन क्या कहता है, m1 का कंडीशन कहता है कि m1 dx comma y is equal to 0 if and only if x is equal to y। But यहाँ पे देख रहे हो आप x is equal to plus minus y आ रहा है, इसलिए it is not a metric space on R। यह हमें प्रूफ करना था। तो यहाँ से आप लिख सकते हो हेंस प्रूफ्ड। इस तरीके का क्वेश्चन बनता है इसमें Pseudo Metric Space में। अब हम बात करने वाले नए टॉपिक Quasi Metric Space, बहुत ही छोटा टॉपिक है। अब हम बात करते हैं Quasi Metric Space के बारे में। Quasi Metric Space भी बहुत ही सिंपल है। पहले इसका हम Definition देखते हैं, एग्जाम में आपको Definition भी पूछेगा। Quasi metric space. Definition क्या कहता है इसका, let x be a non empty set. पहला लाइन हर बार वही लिखना है आपको। Then defined by a mapping D such that x cross x tends to r। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे आपका r नहीं आएगा, यहाँ पे बस चेंज होगा। यहाँ पे क्या आएगा, जीरो से इन्फिनिटी, जीरो से इन्फिनिटी, उसमें क्लोज्ड इंटरवल। इसका मतलब ये है कि जीरो से इन्फिनिटी के बीच का number, that means all are positive numbers, ठीक है। तो ये इसके अंदर आ गया, is called quasi metric space when D satisfies the following conditions। पहला कंडीशन, Metric Space में सभी में आपको कंडीशन मिलेगा, वो कंडीशन आपको बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान रखना है क्योंकि सूडो का अलग हो जाता है, थोड़ा सा बस एकदम स्लाइटली चेंज रहता है इसमें। इसमें आपका पहला कंडीशन होता है, पहला कंडीशन क्या होगा, d x x comma 0, that is, इसी को हम बोलते हैं d x comma y is equal to 0 if x is equal to y। Simple सी बात है, यहाँ d x comma x is equal to 0 कैसे आया, इसी को हम बोलते हैं d x comma y is equal to 0। ये कैसे हुआ, जब x is equal to y put कर दोगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ का क्या होता है, x और y, y के प्लेस में अगर मैं x put कर दूंगा तो 0 आएगा। वही चीज़ है, d x comma x is equal to 0, इसी को हम बोलते हैं that is x comma y is equal to 0 if x is equal to y। पहला कंडीशन सेम है, तीनों कंडीशन Metric Space का ही कॉपी है पूरा ये। सेकंड कंडीशन क्या कहता है, जो कि हमारा Metric Space में M2 कहते हैं इसको हम, सिमेट्री, इसमें होता है d x comma y is equal to d y comma x। अब इसी का थर्ड कंडीशन समझते हैं, ये क्या हो जाएगा, d x comma y, इसको बोलते हैं ट्रायंगल इनइक्वालिटी प्रॉपर्टी होता है ये, less than equal to d x comma z प्लस में d z comma y। ये तीनों प्रॉपर्टी को आपको सेटिस्फाई करना होता है, तब ये कहलाता है Quasi Metric Space हो जाता है वो। तो आज का टॉपिक Metric Space के आगे का लेक्चर था। अगर आपने लेक्चर 1 नहीं देखा है तो लेक्चर 1 देखिए, बहुत ही Definition, एग्जाम्पल और कॉन्सेप्ट उसमें मैंने बहुत अच्छे से क्लियर किया है आपका। सो गाइज आज के लिए इतना ही। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने क्लासमेट्स तक और फीडबैक जरूर दीजिए। सो गाइज आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नए वीडियो लेक्चर में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing.